आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं सुप्राडेन टाबलेट के बारे में तो सुप्राडेन टाबलेट क्या है, इसके अंदर मेन कंटेंट क्या होता है इसको लेने से क्या-क्या फायदा होता है, कौन-कौन से समस्याओं में इसका इस्तिमाल करना चाहिए डॉक्टर आपको इसको किस प्रमाण में सेवन करने को बोलते हैं कितने दिन तक इसका उपयोग किया जाना चाहिए यदि आप इस टाबलेट का सेवन कर रहे हैं तो आपको क्या-क्या साइड एफेक्ट दुश परिणाम हो सकते हैं किन लोगों को इसका इस्तिमाल नहीं करना चाहिए इसका कीमत कितना है और कहां से आप इसको खरीच सकते हैं पूरी जानकारी आपको मैं इस वीडियो में देने वाला हूं वीडियो को शुरू से लेकर अंतक जरूर देखें नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं यूट्यूब चानल वेंग्टेशिच पुजार और मैं हूं डॉक्टर वेंग्टेशिच पुजार आई आज की चर्चा को शुरू करते हैं इसमें route करें contractors 12 तरीके के विटायमिन होता है विटायमिन वी एलेमेंट्स होते हैं कॉपर सफेट selenium, chromium, pecalinate, sodium, molybdate, meganite, sulfate और इसमें amino acid होता है L-glutamic acid आईए बात करता है कौन-कौन से समस्याओं में आपको इसका इस्तिमाल करना चाहिए यदि आप इसका सेवन कर रहे हैं तो आपको क्या-क्या benefit होने वाला है तो देखिए इससे पहला चीज जो होता है वो होता आपका जो immunity है उसको ये strong बनाने का काम करता है आपका जो रोग प्रतिरोधक शमता है उसको strong करता है उससे क्या होता है यदि आपको कभी भी भविश्य में छोटा-मोटा infection होता है तो वो आपके शरीर में बड़ी बिमारी का रूप नहीं ले पाता है ये शरीर आपका उसको बाहर से ही निकाल देता है अंदर उसको नहीं आने देता है और ये आपको कोई घाव अगेरा हो गया है शरीर में तो उसको भरने में, wound healing में जल्डी-जल्डी wound healing में आराम करके देता है और ये आपके शरीर में iron का absorption जो है उसमें help करता है तो जिन patients को खून की कमी होती है तो उसको भी ठीक करने का काम करता है एनिमिया की जो समस्या रहती है उसको भी ठीक करने का काम करता है और यह आपकी जो हड्डियों का स्वास्थे रहता है, उसको मेंटेन करने का काम करता है उसके साथ ही साथ आपके जो त्वच्चा है, आपके बाल है, आपके नाखून है, आपके जो दात हैं उन सब का भी जो स्वास्त्य है, हेल्थ है, उसको मेंटेन करने का काम ये करता है इसमें देखे जो विटायमिन मिनरल्स जो आपके शरीर में कमी होती है जिन लोगों को विटायमिन मिनरल्स की कमी होती है तो उन लोगों को उसकी कमी को दूर करने का काम ये करता है जो लोग खाना वगेरा जो है अच्छे से नहीं खाते हैं अच्छा डाइट नहीं लेते हैं उनके शरीर में nutritional deficiency होता है तो उन लोगों को nutritional deficiency को दूर करने का काम ये करता है और जिन लोगों को बहुत जादा weakness की समस्या रहती है कमजोरी की समस्या रहती है बहुत जादा थकावट होता है बहुत ऐसम tiredness जैसा लगता है तो उन लोगों में थकावट को कम करने का काम ये करता है और ये लोगों में energy level को बढ़ाने का काम करता है और उनके stamina को बढ़ाने का काम करता है और जिन लोगों के बाल और समय सफेद ह रहे हों उसको भी कम करने का काम करता है और ये डाइबिटिक नियुरोपथी को कम करके देता है डाइबिटिक नियुरोपथी क्या है ये कॉंप्लिकेशन होता है जिन लोगों को डाइबिटीस की समस्या होती है उन लोगों में जो उनकी नसे है वो वीक होने लग जाती है हात पाओं में जादा खिचावट आता है, बहुत जादा जलन होती है हाथों में पाओं में, उसको भी कम करने का काम ये करता है, जिन दुगों को सीने में जलन की समस्या रहती है, उसको भी कम करने का काम ये करता है, जो महिलाएं गर्ब ववती होती है, तो गर्ब ववती के करते हैं इसको डॉक्टर आपको किस प्रमाण में सेवन करने को बोलते हैं तो यहां देखिए मैं अडल्ट डोसेज के बारे में बात करने वाला हूं जिनकी आयू 12 वर्से से जादा है चाहे वो लड़का हो लड़की हो पुरुष हो महिलाएं हो देखिए आपको एक टैबले आपको लेना है सुबह लेना है रात को लेना है वो आप fix कर सकते हैं इसको हमेशा खाणा खाने के बाद ही लेना है । उर इसको न्DR पाने के साथ लिया जाना चाहिए और इसका maximum । बंलेट गिम आ को कोई डैशिंसी की समझ है तो maximum ।ोसेज दो टाबलेट सुबह, दो टाबलेट रात को लेना है, खाना खाने के बाद लेना है, और नॉर्मल पानी के साथ इसका सेवन करना है, और आपके डॉक्टर के कहें अनुसार भी आप इसको ले जकते हैं, कितने दिन तक इसका सेवन करना चाहिए, तो देखिए वो depend करता है आपके treating doctor पे जब आपके treating doctor आपको clinically examine कर लेते हैं आपके जो रक्त परिक्षाओं के report होते हैं उनको देख लेते हैं और कौन सी समस्या को ठीक करने के लिए वो आपको इस दवाई को suggest कर रहे हैं तो उस पे भी depend करता है इसलिए आपके doctor के कहें अमसार आप इसको ले आप बात करते हैं इसके side effect के बारे में देखिए जो side effect में आपको बताता हूँ वो हर एक को नहीं होता है कुछ ही लोगों को होता है यदि होता है तो क्या होता है उसके अबार में मैं आपको यहाँ चर्चा करने वारा हूँ तो देखिए यदि इस tablet को आप खाली पेट ले लेते हैं तो आपको यह gastric problem कर सकता है पेट आपका फुला फुला हो सकता है सीने में जरन को और बढ़ा सकता है आपको उल्टियां हो सकती है आपको भूक ना लगना यह समस्या हो सकती है जादा प्यास लगना आपका जो दा बात करते हैं इसके contra indication के बारे में किन लोगों को इसका इस्तिमाल नहीं करना चाहिए देखिए पहला condition है pregnant ladies जो गर्बवती महिलाए हैं उनको specially इसको डॉक्टर के guidance में ही इस्तिमाल करना है नहीं तो नहीं उसकरना है इससे complications भी हो सकती है और जो diabetic patient है उनको भी इसको डॉक कोटे tablets होते हैं जिन लोगों को heart की समझ जाए हैं उनको तो इसका इस्तिमाल नहीं करना है आई अब हम इसके मूले के बारे में बात कर लेते हैं तो यह देखिए आपको 61 रुपे में 15 tablet का strip मिल जाता है और यह आपको 249 रुपे 239 रुपे में 60 tablet का box आपको मिल जाता है हैं तो आप इसको आपके नजदी की medical store या फिर किसी भी general pharmacy में आसानी से खरी सकते हैं तो आशा करता हूं वीडियो में दी गई जानकारी आप सभी को अच्छे से समझ में आ गई होंगी यदि आप आगे भी इसी तरीके के वीडियो देखना चाहते हैं तो चैनल को subscribe करना न भूलें और जो बाजू में आपको लाल बटन दिख रहा है उसको दबा दे उससे हमारे आगे आने वाली सारी वीडियो आप तक जल से जल पहुंच जाएंगी यदि ये वीडियो आपको पसंद आया है तो लाइक का बटन दबाएं और इस वीडियो को जाज़ जादा अप इस वीडियो को देखने के बाद भी आपके मन में कोई भी डाअउट है हमारे कमेंट सेक्षिन में कमेंट कीजिए मैं उसका उत्तर देने का प्रयतन करूँगा तो देखी ये वीडियो जो हमारे एक सब्सक्राइबर के रिक्वेस्ट पर हमने बनाई है गलती आप भी किसी supervision में ही लेनी है ये वीडियो information के लिए बनाई गई है तो मिलेंगे आप सबी से अगले वीडियो में कुछ नए विशे के साथ till then take care धन्यवाद